Then उसके बाद बैटल ऑफ ट्राइडेंट सिचुएट करेगी। ये बैटल टारगेरियंस की कमर तोड़ने वाली बैटल थी, the remarkable battle, जहां मैड किंग ने रेगार के ससुराल डॉन से मदद मांगी। पहले उन्होंने रिफ्यूज कर दिया क्योंकि टॉर्नी एट हेलन हॉल में रेगार ने जो बर्ताव किया था एलिया मार्टेल के साथ, क्योंकि उसने लियाना स्टार्क को वो ताज पहना दिया था जो एलिया मार्टेल को पहनाना था। लेकिन मैड किंग ने धमकी दी कि एलिया और उसके बच्चों को हमने बंदी बना दिया है, तब जाके वहां से मदद मिली। Then उसके बाद रेगार टारगेरियन अपनी चालीस हजार सैनिकों के साथ रोबी फोर्ड नाम की जगह पहुंचे, जो नॉर्दर्न बैंक ऑफ ट्राइडेंट में था, और वहां सिचुएट होती है बैटल ऑफ ट्राइडेंट, क्योंकि रेबेलियन आर्मी भी वहां पहुंच जाती है। हालांकि रेबेलियन के पास उतना मैन पावर नहीं था जितना रेगार के पास था, और यहां सबसे पहले सिंगल कॉम्बैट से फैसला करने की बात करी गई, जिसमें रेगार टारगेरियन और Robert Baratheon one and one लड़ रहे थे। वो लड़ाई सभी को दिल दहला देने वाली थी, क्योंकि पूरे राज्य के फाइन वॉरियर आपस में लड़ रहे थे एक दूसरे से, जहां रेगार ने रॉबर्ट को बहुत बुरी तरीके से घायल कर दिया था और इसी बीच दोनों दलों की आर्मी भी भिड़ चुकी थी और भीषण युद्ध चल ही रहा था कि रॉबर्ट ने अपने वॉर हैमर से रेगार की छाती में एक जबरदस्त चोट मारी और रेगार का यहाँ पर थोड़ा कमजोर पड़ने लगा। Then उसके बाद रॉबर्ट ने रेगार को मार डाला और यहाँ टारगेरियंस की पूरी कमर टूट गई थी। जितनी भी आर्मी थी रेगार के मारने के बाद वो भाग निकली। Then उसके बाद बैटल ऑफ मैंडर सिचुएट करेगी, जो बिल्कुल भी बेफिजुल बैटल थी, लेकिन इसके बीच में ग्रेजॉय ने फायदा उठाने की सोची थी, चालाकी दिखाने की सोची थी और अपना ही नुकसान कर बैठे। जब उन्हें पता चला कि रेगार टारगेरियन अब मर चुका है, तो क्वेलन ग्रेजॉय, जो उसके बेटे थे बैलन ग्रेजॉय और योरेन ग्रेजॉय, उन दोनों ने अपने बाप को मना लिया क्वेलन ग्रेजॉय को हमला करने के लिए, यानी साथ देने के लिए रेबेलियंस का और क्राउन पर हमला करने के लिए, ताकि वो भी बहती गंगा में हाथ धो सके। मेंडर के तट पर पहुंचते यानी शुरू में ही क्वेलन ग्रेजॉय ने अपनी जान गंवा दी और अपने थियोन के पप्पा बैलन ग्रेजॉय, जो बाकी बचे आदमियों को लेकर वापस फिर से आयरन लैंड्स की तरफ लौट जाते हैं। तो बहुत बेफिजुल लड़ाई थी ये। Then उसके बाद सिचुएट होती है सैक ऑफ किंग्स लैंडिंग। हालांकि मैड किंग अब हर जगह से अकेला पड़ चुका था। बैटल ऑफ ट्राइडेंट के बाद बहुतों ने रॉबर्ट को अपना किंग मान लिया था, क्योंकि उसके बाद उसने अपना बेटा भी खो दिया था। बैटल ऑफ ट्राइडेंट के बाद नेड स्टार्क पहले किंग्स लैंडिंग पहुंचे और रॉबर्ट घायल होने के कारण कुछ समय बाद पहुंचा था, लेकिन उससे पहले ही किंग्स लैंडिंग तबाह हो चुका था, जिसका अंजाम जिसका अंजाम दिया था टाइविन लैनिस्टर ने। पहले तो लैनिस्टर आर्मी किसी का भी साथ नहीं देना चाहती थी, ना क्राउन का ना रेबेलियन का, लेकिन रेगार की मौत के बाद टाइविन ने दिमाग लौड़ा दौड़ाया और छल से मैड किंग को झांसे में लिया कि मैं जो बारह हज़ार सैनिक लेकर आया हूं किंग्स लैंडिंग की सुरक्षा के लिए, जबकि वहां पर लॉर्ड वेरिस ने मना भी किया कि ये चाल हो सकती है लैनिस्टर की, क्योंकि लैनिस्टर की करतूतों से वो वाकिफ था, लेकिन उसने रिफ्यूज करा। किसने? मैड किंग ने, और अंदर आने दिया लैनिस्टर आर्मी को। और लैनिस्टर आर्मी जैसे ही अंदर जाती है किंग्स लैंडिंग की धज्जियां उड़ाने लग जाती है और कब्जा करेंगे करने लगती है पूरे किंग्स लैंडिंग पर। इतने में जैमी लैनिस्टर को मैड किंग आदेश देता है कि उसके बाप का सर वो काट के लाए, यानी टाइविन लैनिस्टर का, बजाय उसके उसने मैड किंग को ही मार डाला। उसके बाद सर ग्रेगोर क्लेगॉन, जिसे हम the mountain कहकर भी जानते हैं, उसने रेगार की बीबी इलिया मार्टेल का जो बेटा था, आयरन थ्रोन का जो इकलौता एयर बचा था लास्ट, उसे ब्रूटली बहुत बुरी तरीके से मारा। Then वही खून वाले हाथों से उसने इलिया मार्टेल का पहले रेप किया, then उसको भी मारा, जिसका बदला game of thrones में इलिया मार्टेल का भाई डॉर्निस प्रिंस ओब्रेन मार्टेल ने लेने आया था, अगर आपको याद हो तो, और उसे भी वन ऑन वन बैटल में माउंटेन मार देता है। खैर ये तो आपने देखा ही होगा। Then उसके बाद रेगार की बेटी को भी मार दिया जाता है और पूरी टारगेरियन डायनेस्टी को यहाँ पर खत्म कर दिया जाता है। लेकिन डेनेरिस और विसेरिस कैसे बचे फिर? तो मैड किंग ने इनकी माँ रहीला टारगेरियन के साथ इन दोनों बच्चों को पहले ही ड्रैगन स्टोन पर भेज दिया था। अगर ये लोग भी किंग्स लैंडिंग पर होते तो डेफिनेटली मारे जाते। Then उसके बाद नेड स्टार्क और रॉबर्ट किंग्स लैंडिंग पहुंचे और ये बच्चों का जो नरसंहार हुआ था इससे नेड स्टार्क बहुत नाराज हुए, जिससे रॉबर्ट और उन दोनों के बीच में बहस भी हुई। उसके बाद लेनिस्टर ने अपनी लॉयल्टी रॉबर्ट के लिए दिखाने के लिए, मतलब झूठी मोटी दिखाने के लिए मैड किंग और सारे टारगेरियंस को जो मार रखा था उसके सामने पेश किया रॉबर्ट के सामने। उसके बाद रॉबर्ट्स को सत्ता दे दी जाती है और बाद में स्टॉर्म हैंड्स को भी छुड़वा दिया जाता है जो मेस टायरल द्वारा घेराबंदी करी गई थी। नेड स्टार्क ने अंजाम दिया इस मुहिम को। Then Ned Stark अपनी बहन लियाना स्टार्क को खोजने निकल पड़ा, जिसे मालूम चला कि डॉर में एक टावर ऑफ जॉय करके नाम एक मीनार है, वहां पर रेगार ने उसकी बहन लियाना को छुपा के रखा है, जहां उसका पंगा सर आर्थर डेन के साथ हुआ था, जिसे आपने game of thrones में भी देखा होगा। और नेड स्टार्क अपने पांच फाइनेस्ट वॉरियर्स को लेकर जाता है और टावर की रक्षा जो कर रहे थे सर आर्थर और उसके दो और किंग्स गार्ड, इन सभी के बीच में भीषण युद्ध होता है। And we know the rest part in Game of Thrones में जो हमने देखा ही, आर्थर ने सबकी धज्जियां उड़ा दी, लेकिन धोखे से आर्थर को मारने में सफल हुए नेड स्टार्क और उसका एक साथी। उसके बाद लियाना स्टार्क जिसने जॉन स्नो को जन्म दिया था वो काफ़ी कमज़ोर हो चुकी थी और वहाँ से वो मर चुकी थी, लेकिन उसने मरते मरते एक सीक्रेट रखने का प्रॉमिस लिया नेड स्टार्क से, जो जॉन स्नो उसका बेटा था, उसकी आइडेंटिटी किसी को भी ना बताने के लिए। और वो बस यही बताने की गुजारिश कर रही थी कि ये तुम इसे अपना ही बेटा करके बताओ। उसके बाद स्टैनिस बराथियन ने ड्रैगन स्टोन पर हमला किया ताकि टारगेरियंस की जो लास्ट ई एम आई थी विसेरिस और डेनेरिस टारगेरियन, उन्हें मार सके, लेकिन उसके पहुंचने से पहले ही डेनेरिस और विसेरिस को पेंटोस के लिए रवाना कर दिया गया था। And then we know the rest part of story which we saw in the Game of Thrones. Then Robert Baratheon की हर जगह जीत कायम करने के बाद युद्ध को विराम दिया गया और रॉबर्ट बराथियन का बड़े धूमधाम से राज्याभिषेक करा गया, सेवन किंगडम्स का उसे राजा नियुक्त करा गया और उसके बाद उसकी शादी सर्सी लैनिस्टर से करा दी गई। बाकी उसके बाद जो हुआ वो game of thrones में सबने देख ही लिया है। सो भाई साहब ये था रॉबर्ट रिबेलियन की पूरी डिटेलिंग गाथा, जिसमें एक एक पॉइंट को मैंने कवर किया है, सारी मेजर बैटल्स, पूरी रॉबर्ट और नेड स्टार्क की जर्नी किंग्स लैंडिंग्स को जीतने के लिए। बाकी कुछ भी मिस हुआ हो तो बाबा उसके लिए पहले से ही माफी। वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना। काफी लोग पहले से ही डिमांड कर रहे थे कि रॉबर्ट रिबेलियन पर एक डिटेलिंग वीडियो लेके आओ, तो भाई जितना हो सकता था जो मेजर पॉइंट थे मैंने वो कवर किए हैं, बाकी और भी थे वो फिजूल से पॉइंट थे।
जिन्हें कवर करना बेफिजूली था, टाइम की वेस्टिंग। बाकी कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना भाई साहब कैसी लगी वीडियो, रॉबर्ट रिवेलियन का लिए कौन कितना एक्साइटेड था, और किसी और कुछ इन्फॉर्मेशन मुझसे मिस हुई हो तो जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में बता के जाना। बाकी नेक्स्ट वीडियो किस पे बना सकते हैं भाई जरूर बता के जाना। और game of thrones universe से बाबा यूं ही प्यार बना रहेगा और मेरा भी सपोर्ट बना रहेगा अगर आपका सपोर्ट बना रहेगा तब। यहाँ तक पहुँच गए हो तो इसका मतलब वीडियो पसंद आई है, पसंद है तो लाइक कर दीजिए, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो पर, जय हिंद।